Welcome to SSC MAKER आज है तीस दिसंबर 2020 और 30 दिसंबर से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आप लोग को बताऊंगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भाई आप लोगों के ntpc के एग्जाम चल रहे हैं, उन एग्जाम में बहुत ज़्यादा बच्चों को फ़ायदा हो रहा है किस चीज़ का, E-book का, जो हम लोगों ने E-book लॉन्च करी है स्पेशल E-book। जैसे कि मैं बहुत बार बचा बता चुकी हूँ आप लोगों को, इसमें 1500 से ज़्यादा क्वेश्चन है। साइंस के 20 सेट, जनरल अवेयरनेस के 20 सेट, जीएस वन लाइनर के 25 सेट, Maths और रीजनिंग के 110 और 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ठीक है, तो ये E-book अगर अभी भी आप लोगों ने परचेज नहीं करी है, 2-3 दिन में आपका पेपर है, तो जल्दी से इस E-book को परचेज कर लीजिए, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। जैसा कि आप सभी वीडियो के कमेंट में भी पढ़ते होंगे, बहुत सारे बच्चों ने जिन्होंने खरीदी है ये E-book, वो लोग कमेंट करते हैं कि भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा अच्छी है, बहुत ज़्यादा इसमें अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। तो उन लोगों के रिकमेंडेशन के थ्रू आप लोग खरीद सकते हैं और मैं भी पर्सनली रिकमेंड करूंगी कि आप लोग ज़रूर परचेज करिए। 49 रुपीज़ है इसका सिर्फ अमाउंट। ठीक है, अमाउंट बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत नॉमिनल से फीस है, 49 रुपीज़। आप ज़रूर से ज़रूर परचेज़ करिए। बाय करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके डायरेक्टली आप लोग बाय कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फर्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करें तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, किस राज्य के स्कूल पाठ्यक्रम में सिख गुरुओं का इतिहास शामिल किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, इसका करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश, यूपी इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, अगर हम लोग बात करें उत्तर प्रदेश में स्कूली पाठ्यक्रम में सिख गुरुओं के इतिहास को भी इंक्लूड कर दिया जाएगा। ठीक है, मुख्यमंत्री कौन, योगी आदित्यनाथ ने इसकी घोषणा करी और उन्होंने ये भी ऐलान किया कि भैया हर साल 27 दिसंबर को प्रदेश के सभी स्कूलों में साहिबजादा दिवस के रूप में मनाया जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई साहिबजादा दिवस उत्तर प्रदेश में कौन से दिन को मनाया जाएगा, 27 दिसंबर को मनाया जाएगा। ठीक है, उन्होंने ये भी बताया कि भैया इस अवसर पर विद्यालयों में सिख गुरुओं की शहादत पर केंद्रित, केंद्रित वाद विवाद प्रतियोगिताओं का भी आयोजन किया जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, उत्तर प्रदेश। आपका आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, उत्तर प्रदेश में कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिखना है। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। भारतीय नौसेना ने किस देश की नौसेना के बीच समुद्री सहयोग और संपर्क को बढ़ावा देने के प्रयासों के तहत दक्षिण चीन सागर में पैसेज अभ्यास किया? तो इसका करेक्ट आंसर है वियतनाम। वियतनाम इसका करेक्ट आंसर है। अगर हम लोग बात करें भारतीय नौसेना के युद्धपोत में, युद्धपोत ने वियतनाम के बीच समुद्री सहयोग और संपर्क को बढ़ावा देने के प्रयासों के तहत दक्षिण चीन सागर में वियतनामी नौसेना के साथ पैसेज अभ्यास किया। ठीक है, भारतीय नौसेना पोत I N I N S Kiltan को मध्य वियतनाम के बाढ़ प्रभावित लोगों के लिए राहत सामग्री के साथ भेजा गया था।
और अपनी वापसी यात्रा के दौरान इस युद्धपोत ने संपर्क और सहयोग संबंधी अभ्यास में पार्टिसिपेट किया। ठीक है, वियतनाम के पास भारत से रक्षा खरीद के लिए 500 मिलियन डॉलर के क्रेडिट लाइन भी है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है वियतनाम। चलिए मूव करते हैं आज के थर्ड क्वेश्चन की साइड। केंद्र सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस, वाहन पंजीकरण और फिटनेस प्रमाण पत्र जैसे महत्वपूर्ण दस्तावेजों की वैधता को कब तक के लिए बढ़ा दिया? तो इसका करेक्ट आंसर है इकतीस मार्च 2021। जी हाँ, केंद्र सरकार के द्वारा ड्राइविंग लाइसेंस, लाइसेंस, वाहन पंजीकरण और फिटनेस प्रमाण पत्र जैसे महत्वपूर्ण दस्तावेजों की वैधता को बढ़ाकर 31 मार्च 2021 तक कर दिया। ठीक है, इस फैसले से उन लोगों को राहत मिलेगी जिसके जिनके इन दस्तावेजों की मियाद 1 फरवरी 2020 को समाप्त हो गई थी, लेकिन महामारी के कारण नवीनीकरण आदि की आवश्यक कार्यवाही नहीं कर सके थे। केंद्र सरकार ने वैधता को बढ़ाकर 31 दिसंबर 2020 किया था, लेकिन मंत्रालय ने इसको और ज़्यादा मतलब एक्सटेंड कर दिया, तो तीन महीने के लिए और ज़्यादा एक्सटेंड कर दिया गया। तो इसका करेक्ट आंसर है बी। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाल ही में जम्मू कश्मीर के जम्मू कश्मीर में किस स्वास्थ्य बीमा योजना का शुभारंभ किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ए, सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना। सेहत स्वास्थ्य बीमा योजना, इसका करेक्ट आंसर है ए। अगर हम लोग बात करें ये किसके द्वारा शुरुआत की गई है इसकी, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा द्वारा जम्मू कश्मीर में इसकी शुरुआत करी गई है। जम्मू कश्मीर के हर परिवार को स्वास्थ्य बीमा कवर मिलेगा और प्रदेश के सभी एक करोड़ तीस लाख लोगों को स्वास्थ्य बीमा योजना का भी लाभ मिलेगा। योजना के तहत हर परिवार को पाँच लाख का कैशलेस बीमा भी मिलेगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ए। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। किस राज्य सरकार ने विश्व के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम बनाने की घोषणा करी? तो इसका करेक्ट आंसर है उड़ीसा। उड़ीसा की गवर्नमेंट ने घोषणा करी। उड़ीसा के मुख्यमंत्री कौन? नवीन पटनायक। उन्होंने 24 दिसंबर 2020 को भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम उड़ीसा के राउरकेला में बनाए जाने की घोषणा करी। यह स्टेडियम 2023 में पुरुषों के हॉकी विश्व कप के मैचों की मेजबानी भी करेगा। इस स्टेडियम में 20,000 दर्शक मैच देख पाएंगे। यह स्टेडियम क्षेत्र में खेल को और लोकप्रिय बनाने और इसकी दशा में इसकी दशा बनाने में सहायता करेगा। इस स्टेडियम का निर्माण 15 एकड़ जमीन पर Biju Patnaik university of technology campus में किया जाएगा। तो ये क्वेश्चन पूछने के चांसेस बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। चलिए मूव करते हैं आज के सिक्स क्वेश्चन की साइड। निम्न में से किस राज्य में भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी को स्थापित किया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर गुजरात। गुजरात इसका करेक्ट आंसर है। अगर हम लोग बात करें पहली लिथियम रिफाइनरी कहाँ पर गुजरात में स्थापित की जाएगी, इसके लिए अगर हम लोग बात करें तो इसके लिए सबसे बड़ी नवीकरणीय ऊर्जा कंपनियों में से एक मणिकरण पावर लिमिटेड लगभग लगभग कितने हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट भी करेगी। ठीक है, तो इस रिफाइनरी के लिए लिथियम अयस्क को ऑस्ट्रेलिया से आयात किया जाएगा। भारत में लिथियम का उत्पादन करने के लिए नियोमेटस और मणिकरण पावर लिमिटेड ने समझौता किया। लिथियम एक दुर्लभ तत्व है और यह भारत में नहीं पाया जाता।
ये भारत में नहीं पाया जाता, इसलिए इसका क्वेश्चन बनने का चांसेस बन जाता है। साइंस से को रिलेट होकर ये क्वेश्चन बन सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर है डी। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। सुशासन दिवस भारत में कब मनाया जाता है? तो 25 दिसंबर को। जी हाँ, गुड गवर्नेंस डे। सुशासन दिवस भारत के महत्वपूर्ण दिवसों में से एक है। भारत में सुशासन दिवस प्रतिवर्ष पूर्व प्रधानमंत्री कौन अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के रूप में 25 दिसंबर को मनाया जाता है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर है 25 दिसंबर। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। किस राज्य सरकार ने लव जिहाद के खिलाफ सख्त कानून बनाने के लिए धर्म स्वातंत्र्य विधेयक 2020 को मंजूरी दी? तो इसका करेक्ट आंसर एमपी, मध्य प्रदेश इसका करेक्ट आंसर है एमपी। मंत्रिमंडल ने लव जिहाद के खिलाफ सख्त कानून बनाने के लिए धर्म स्वातंत्र्य विधेयक 2020 2020 को मंजूरी दे दी। ठीक है, इस कानून में शादी तथा किसी अन्य कपटपूर्ण तरीके से किए गए धर्मांतरण के मामले में अधिकतम 10 साल की कैद और एक लाख रुपए तक के जुर्माने का भी प्रावधान है। तो इसका करेक्ट आंसर है एमपी। चलिए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की साइड। आईसीसी ने निम्न में से किस भारतीय क्रिकेटर को दशक का सबसे दशक का सर्वश्रेष्ठ वनडे प्लेयर चुना? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है विराट कोहली। वीके इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, अगर हम लोग बात करें भारतीय कप्तान विराट कोहली को आईसीसी का दशक का सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर और दशक का सर्वश्रेष्ठ वनडे पुरुष क्रिकेटर चुना गया। इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर है आप लोगों का विराट कोहली। चलिए मूव करते हैं आज के अंतिम प्रश्न की साइड। अंतिम प्रश्न क्या कहता है? आईसीसी ने किस पूर्व भारतीय कप्तान को दशक के ICC spirit of the cricket award से सम्मानित किया? तो इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो हाँ, इसका करेक्ट आंसर है एम एस धोनी, महेंद्र सिंह धोनी इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। अगर हम लोग बात करें क्या आईसीसी ने महेंद्र सिंह धोनी को दशक का best spirit of cricket award दिया। धोनी को साल 2011 में इंग्लैंड के खिलाफ हुए मैच के लिए ये अवार्ड मिला। धोनी ने नॉटिंघम टेस्ट के दौरान इयान बेल को रन आउट होने के बावजूद वापस खेलने के लिए बुला लिया था। अब आईसीसी ने उस खेल भावना के लिए धोनी को ये सम्मान दिया। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है महेंद्र सिंह धोनी। चलिए कल के पिछले वीडियो के हम क्वेश्चन की बात करें तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने क्वेश्चन दिया था क्या उद्योग मंडल एसोचैम के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार निम्न में से किसने संभाल लिया? तो इसका करेक्ट आंसर है विनीत अग्रवाल। बहुत सारे बच्चों ने इसका करेक्ट आंसर लिखा था, मैं उन सभी का थैंक्स करना चाहती हूँ और उम्मीद करती हूँ आज भी सभी बच्चे करेक्ट आंसर लिखेंगे। आज आज का आपका क्वेश्चन क्या कहता है? राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस, नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ये चार ऑप्शन है, इनमें से एक ऑप्शन करेक्ट है। आई होप सभी करेक्ट आंसर लिखेंगे। और हाँ, बिल्कुल भी ढील मत दीजिए। ntpc का एग्ज़ाम चल रहा है, सभी बच्चे बहुत अच्छे से तैयारी करिए, ठीक है। बिल्कुल भी टाइम नहीं है, अच्छे से मॉक टेस्ट लगाइए, अच्छे से क्वेश्चन सीरीज़ लगाइए। और एक चीज़ और मैं बताना चाहती हूँ, जैसे जैसे जिन जिन बच्चों का एग्ज़ाम जाता जा रहा है, होता जा रहा है, उसका एनालिसिस, उसका क्वेश्चन ज़रूर रिवाइज करिए, क्योंकि रिपीटेड क्वेश्चन बहुत बार पूछता है, ठीक है। जैसा कि अभी कुछ पेपर हुए हैं, जो दो तीन दिन के पेपर हुए हैं, उनमें रिपीटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं घुमा फिरा के, ठीक है। तो उनको एक बार ज़रूर देख लीजिए। और एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगी, फिर से अनाउंस करना चाहूँगी कि भाई आप लोग ये वाली जो E-book है इसको ज़रूर से ज़रूर परचेज़ करिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सच में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सिर्फ फोर्टी नाइन रुपीज़ की है, बहुत ज़्यादा प्राइस इसका नहीं है, तो इसको ज़रूर से ज़रूर आप लोग परचेज़ करिए, ठीक है। और अगर आपने वीडियो को अब तक शेयर नहीं किया तो फटाफट से अपने सभी दोस्तों को वीडियो को शेयर करें, जिससे सभी बच्चे वीडियो का लाभ उठा पाएँ। और हाँ, आज के वीडियो के लाइक का टारगेट बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के वीडियो के लाइक का टारगेट है सत्रह सौ प्लस लाइक्स। I hope ये टारगेट सभी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव करेंगे। Thanks for watching this video, have a good day, bye bye, take care.